Hello everyone, welcome back to my channel and welcome back to another vlog. कैसे हो आप सब? मैं ठीक हूँ बिल्कुल। और अभी भी कुछ क्लिप्स बचे हैं। बैंगलोर से मैं एक लाइव की थी, पर यहाँ पे आपको मैं दिखूंगी Kolkata में ही। मैं सबसे पहले तो बैंगलोर गई थी, फिर वापस आई थी कुछ चार दिन के लिए। उसमें मैं तीन दिन फ़्लाइट ऑपरेट की और वो भी मैं बैंगलोर ही जा रही थी हर दिन, और फिर जाके मुझे बैंगलोर जाना पड़ा फिर से। तो अभी फ़िलहाल तो मैं बैंगलोर में हूँ, जहाँ से मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, पर हाँ क्लिप्स में आपको Kolkata के ही क्लिप्स दिखेंगे। मैं सुबह उठ गई, पेनी अभी भी नहीं आई है, तो हाँ पेनी को आप भी बहुत मिस कर रहे हो और हम तो कर ही रहे हैं मिस। मैं सुबह उठती हूँ तो सबसे पहले पेनी को ढूंढती हूँ, वो मिलती है मेरे पास सोती हुई, और नहीं तो कहीं बाहर रहती है, पहले उठ जाती है तो। पर हाँ जब भी मैं उठती हूँ तो पीछे पीछे घूमती है थोड़ी देर। मैं मम्मी को कॉल करती हूँ, पूछती हूँ कि सुबह क्या करती है, तो वो सुबह मोस्टली मम्मी के पीछे पीछे घूमती है, जैसे यहाँ पे मेरे पीछे पीछे घूमती थी। और वहाँ पे जल्दी उठ जाती है, और भी जल्दी, क्योंकि मम्मी बहुत जल्दी उठ जाती है, ऐसे पाँच साढ़े पाँच बजे। मम्मी को मैं भी पूछती हूँ कि इतना जल्दी क्यों उठते हो आप, मतलब हमारे घर पे ज़्यादा कुछ काम है नहीं, पापा और भाई काम पे चले जाते हैं, अभी कोई छोटे बच्चे भी नहीं है कि हाँ वो स्कूल जाएगा, जैसे भाई स्कूल जाता था तो सुबह उठ के मम्मी को खाना बनाना और प्रिपरेशन करनी पड़ती थी। पर अभी हम सब बड़े हो गए हैं, मैं तो अभी यहाँ पे रहती हूँ, कभी कभी जाती हूँ बस, जब जाती हूँ ज़रूर मम्मी के काम तो थोड़े बढ़ जाते हैं। हालांकि मैं खाने की शौकीन नहीं हूँ, जब भी मम्मी पूछती है कि क्या बनाऊँ तो मैं मना ही करती हूँ कि नहीं दाल चावल बना दो, और रात को तो मोस्टली पापा खाना लेके ही आते हैं। मैं घर जाती हूँ सबके साथ एक साथ समय बिताने के लिए, खाना तो मैं कुछ भी खा लूँगी, पर फिर भी मम्मी कभी-कभी सुनती नहीं है तो कुछ बनाती है, और हाँ अच्छा लगता है, but I would rather prefer my mom to be beside me all the time rather than cooking whole day. और अभी तो पापा है, पापा खाना लेके आते हैं, मैं कुछ बोलूँ तो स्पेशल बनवा के भी लेके आते हैं, पर मैं बोलती भी नहीं हूँ। वैसे मेरे मतलब क्रेविंग्स भी नहीं आती। नॉर्मली मैं वैसे जैसे फूड कभी-कभी ऑर्डर करती हूँ, थाई करी हो गया, सुशी हो गई, तो वैसे टाइप के फूड कभी कभार, बट देन ऐसा भी नहीं कि मुझे हर रोज़ चाहिए। आप लोग मुझे पूछते रहते हो कि आपको ऐसे पिज्ज़ा बर्गर ये सब खाने का मन नहीं करता, आपको क्रेविंग नहीं होती है। मुझे बस क्रेविंग होती है कभी-कभी गोलगप्पे खाने के लिए, बाकी चीज़ों के लिए क्रेविंग नहीं होती है मुझे मोस्टली। तो चलो अभी स्किन केयर करते हैं, मैं रेडी होंगी, मेरी फ़्लाइट है। आज मैं विंडो के सामने बैठ गई हूँ और विंडो के सामने पता नहीं मतलब बहुत ही अच्छे फ़ोटोज़ और वीडियोज़ आते हैं। तो आप मेरे स्किन देखकर बिल्कुल भी मत सोचना कि मेरे स्किन में कोई फ्लॉज नहीं है। ऑफकोर्स मेरे स्किन में भी थोड़े बहुत टेक्सचर जो नेचुरल है सबके स्किन में होना वो है। हाँ भले ही मेरे को अभी पिंपल कम आती है, पर वेदर चेंज होने से एक आधा पिंपल मुझे भी आती है। मैंने आपको पहले से बता दिया क्योंकि आप लोग कभी-कभी सोचते होंगे कि मेरी स्किन शायद ऐसे ही है, बिल्कुल भी कोई टेक्सचर नहीं है, बिल्कुल भी पोर्स नहीं दिखती है। वो बस कैमरे में ऐसा दिख सकता है, इन पर्सन नॉर्मली जैसा स्किन होना चाहिए एक इंसान के, वैसी ही स्किन है मेरी भी। और आप कितना भी कर लो आपकी स्किन भी ऐसे ही रहेंगे। फिल्टर लाइक फिनिश वो बस कैमरे में दिख सकती है, इन पर्सन अगर आप मेकअप लगाओगे और जैसे भी करोगे तो वो सारी चीज़ें दिखेगी। ऐसा नहीं है कि हाँ आपने ऐसा मेकअप किया कि वो एकदम फ़िल्टर जैसी लग रही है, ऐसा हो ही नहीं सकता। एक रियलिटी चेक, क्योंकि हम आप लोग मुझे मोस्टली कैमरे में देखते हो, बस कुछ ही लोग हैं जो लोग मुझे मिले हैं। आ, मैं नहीं चाहती कि आप लोग भी गलत फहमी में रहे कि हाँ शायद मेरे लिए सब कुछ ऐसे ही है, मेरे स्किन ऐसे है, मेरे लाइफ भी ऐसे है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है। बिल्कुल भी नहीं। मैं कोशिश करती हूँ कि जो अच्छा साइड है वही दिखाने के लिए। आप सबके लाइफ में प्रॉब्लम होती है और प्रॉब्लम सुनना किसको पसंद है। मैं अगर आके हर रोज़ क्रिप करूँगी कि मेरे लाइफ में ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है तो आपको भी अच्छा नहीं लगेगा। वो सारे प्रॉब्लम हर सबके लाइफ में होती हैं and we all are dealing with that. मेरे मेकअप ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है। बेस मेकअप जो है वो कंप्लीट हो जाती है तो मुझे लगता है मेरे मेकअप 80% कंप्लीट हो गई है। आई मेकअप करने में मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगती। अभी एक मोस्टली फिक्स्ड कुछ शेड्स है जो मैं लगाती हूँ, ज़्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं करती हूँ मैं। और जो बेस मेकअप है उस पर मैं ज़्यादा फोकस करती हूँ ताकि मतलब वो लॉन्ग लास्टिंग रहे और एक अच्छा फिनिश मिले मुझे, क्योंकि आई मेकअप तो वैसे भी कुछ होने नहीं वाली है। पर पहले क्या करती थी मैं, आई मेकअप में इतना टाइम वेस्ट करती थी, वेस्ट नहीं मतलब इन्वेस्ट करती थी कि मेरे बेस मेकअप में मैं ध्यान नहीं देती थी। और ऐसा होता था कि फर्स्ट सेकंड सेक्टर के बाद मेरे बेस मेकअप पिघल जाता था। वैसे भी मेरे स्किन ऑयली है और इसमें बेस मेकअप जो है उसको बहुत ही अच्छे से ध्यान से करना होता है और प्रोडक्ट भी बहुत ध्यान से चूज करना होता है। अभी I am really happy to choose this foundation जो एस्टी लॉडर का मैं खरीदी थी। मैं आपको बोल रही थी बहुत महंगे हैं। इससे पहले मैं टू फेस्ड वाली यूज़ करती थी, वो बहुत अच्छा था। बट ये जो है ना, जो एस्टी लॉडर का फाउंडेशन है, माय गॉड, लाइक ये ऐसा है कि अगर आप पाउडर नहीं भी लगाओगे, एक बार वो फाउंडेशन सेटल हो गई तो वो सेटल हो गई। मतलब वो ऐसी है कि जब तक आप उसको रिमूव नहीं करोगे मेकअप रिमूवर से तब तक वो रिमूव नहीं होगी। मैं जैसे जाती हूँ लिटरली मैं वैसे ही वापस आती हूँ। मैं जब फ्लाइट से वापस भी लौटती हूँ, कोई मुझे मिलते हैं तो वो मुझे पूछते हैं कि कौन सी फ्लाइट के लिए जा रही हो। तो yes, that is the foundation which makes me look like कि हाँ चार सेक्टर के बाद भी मैं फ्लाइट के लिए जा सकती हूँ। बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है टू बी ऑनेस्ट, मेरे हिसाब से भी फाउंडेशन एक जिस पर आप इन्वेस्ट कर सको, इसलिए मैं आपको रिकमेंड नहीं करती हूँ। पर अगर आपके पास बजट है और आप एक लॉन्ग लास्टिंग फाउंडेशन ढूंढ रहे हो तो ऑफकोर्स आप सोच सकते हो, पर हाँ सोच समझ कर ही लेना। टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाती है कभी कभी। इसमें और एक प्रॉब्लम है कि पंप नहीं है तो ऐसे फाउंडेशन को निकालना थोड़ी मुश्किल हो जाती है और कभी ट्रैवल करो तो थोड़ी मेसी हो जाती है, पर बाकी सब कुछ अच्छे हैं। चलो अभी मैं एयरपोर्ट पहुंच गई हूँ और एंट्री कर रही हूँ। कभी कभी एक बार में एंट्री नहीं होती है, पता है, यहाँ पे एक्सेस डिनाइड दिखाया और फिर दोबारा से ट्राई करना पड़ता है। एंड मोस्टली ऐसा तभी होता है जब मैं लेट हो जाती हूँ। चलो फाइनली तो एक्सेस मिल गई मुझे, मैं जा रही हूँ। अभी ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा मुझे तो फिर मैं आपके साथ बाद में मिलूंगी। ये देखो बैंगलोर पहुँच गए हम। आज भी मैं बैंगलोर जा रही थी, चार सेक्टर फ्लाइट थी मेरी। बैंगलोर आके हम एयरक्राफ्ट चेंज कर रहे हैं। इससे पहले हम तीन सेक्टर कर चुके हैं। तो हम आए थे बैंगलोर, फिर गए कोचीन, कोचीन से वापस आए बैंगलोर, बैंगलोर से एयरक्राफ्ट चेंज किए और फिर आए Kolkata. Kolkata आके आपको दिखा रही थी वेदर कैसी है। अभी फॉगी फॉगी है, थोड़ा ठंडा भी है।
और ऊपर आके सबसे पहले मैं मेकअप रिमूव कर ली थी, आज ऑफ कैमरा ही कर लिया। आज मैं बहुत टायर्ड थी, चार सेक्टर फ्लाइट थी और थोड़ी डिले भी हो गई है। जब भी एयरक्राफ्ट चेंज होती है ना, मतलब सपोज एक एयरक्राफ्ट लेके गए हम और उसको बैंगलोर में छोड़ दिए और फिर दूसरे एयरक्राफ्ट लेके आए। अभी क्या है कि ऑल ओवर इंडिया में जो भी ऐसे चेंज होती है एयरक्राफ्ट, तो सारे जो गेस्ट्स हैं या पैसेंजर्स हैं उनको टर्मिनल जाना पड़ता है और फिर से सिक्योरिटी होल्ड एरिया क्रॉस करके आना पड़ता है, उसमें काफ़ी टाइम लग जाती है। आज ट्रांजिट गेस्ट मतलब जो कोचीन से Kolkata तक आ रहे थे वो भी बहुत ज़्यादा थे। कभी कभार दस पंद्रह लोग होते हैं, बीस पच्चीस लोग होते हैं तो जल्दी हो जाती है। आज तो नब्बे से भी ज़्यादा लोग थे, उसके वजह से एक घंटे से भी ज़्यादा टाइम लग गई है, क्योंकि ऑफकोर्स सब कोई टर्मिनल बिल्डिंग जाएंगे फिर वापस सिक्योरिटी क्रॉस करके आएंगे तो उसमें टाइम लगेगी, एक लाइन भी लगानी पड़ती है। तो बहुत लोग कंप्लेन भी कर रहे थे, मैं समझाने की कोशिश कर रही थी कि सर ये रूल्स हमने नहीं बनाए हैं, ना ही तो एयरलाइंस ने बनाए हैं, ये गवर्नमेंट का रूल्स है और ये ऑल ओवर इंडिया के लिए है फॉर ऑल द एयरलाइंस। तब उसके बाद थोड़े लोग चुप हो गए थे, थोड़े लोग समझ गए थे, पर थोड़े लोग फिर भी नहीं समझे। ऐसा हर रोज़ होता है, हर रोज़ की कहानी है। हम लोग mostly like ninety percent of the time ये करते हैं जब भी बैंगलोर जाते हैं। ये कोई नई बात तो नहीं है, पर पता नहीं क्यों कल मैं बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गई थी और अभी मैं उठी, आज भी मेरी फ़्लाइट है और आज भी मैं जाऊंगी बैंगलोर। आज टू सेक्टर है लकीली इन द इवनिंग, और यहाँ पे मेरे हस्बैंड मेरे साथ कुछ शेयर कर रहे थे और मैं सुन रही थी और मेरे एक्सप्रेशन से आपको पता चल रहा होगा कि वो बात कैसी है। I was literally like shock. कभी कभी इनके साथ कुछ कुछ इंसिडेंट ऐसे होते हैं, मैं सुन के शॉक्ड हो जाती हूँ कि मतलब ऐसे कैसे हो सकता है। Literally like I have seen my husband going through different phases. अभी तक हमारे आठ साल के जर्नी में, हम शादी से पहले भी कुछ आठ नौ महीने के गैप थे, मतलब जब भी हम मिले उसके बाद कुछ आठ नौ महीने के बाद हमारी शादी हुई और अभी इस मार्च में आठ साल हो जाएंगे शादी के। ऑलमोस्ट आठ साल से भी ज़्यादा हो गए हम लोग को साथ में, और मैंने इनको इतने सारे फेजेस से गुजरते हुए देखी ना, literally like this is the fourth phase I believe. And yes, difficult times भी थे। सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट टाइम कोविड के बाद आए, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी वन के बाद। कोविड के टाइम पर भी ठीक था, पर उसके बाद जब रिवाइव हो रही थी चीज़ें थोड़े थोड़े करके, उस समय से ना मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रगल थे इनके लाइफ में। अभी भी he is like going through the same thing, but थोड़ा बेटर है। मैं मेरे लिए नहीं, इनके लिए प्रे करती हूँ कभी कभी कि <laughs> इनके जो समय थोड़ी सी ऐसी जा रही है वो ठीक हो जाए, क्योंकि एक इंसान मतलब एक पूरा लाइफ अगर ऐसे समय से नहीं गुजरते हैं ना और अचानक से ऐसी दिक्कतें आ जाती हैं तो वो थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं। क्योंकि देखो मैंने बहुत कुछ देखा है, भले ही मैं उनसे बहुत छोटी हूँ, लाइफ में बहुत स्ट्रगल रही है और मैं वो अकेले ही झेली हूँ। कभी कभार ऐसे भी हुए हैं कि मैं किसी को बताई भी नहीं, पर इनके लाइफ में ना कभी ऐसा चीज़ हुआ ही नहीं जो अभी हुए कोविड के बाद। बहुत डिफ़िकल्ट था उनके लिए एक्सेप्ट करना कि मेरे साथ ये हो रही है, but now I think he has understood कि हाँ लाइफ ऐसी है कि चीज़ें बदलती रहती हैं। अब अभी अच्छे समय है तो बुरे समय भी आएंगे, और अगर बुरे समय है तो और अच्छी बात है, अच्छे समय जल्दी आएंगे। खाना खाने के बाद थोड़ी देर मैं अपना काम कर ली थी और वहाँ पे बैठ रही थी क्योंकि ना वॉइस ओवर करने के लिए वो जगह सबसे अच्छी है, वहाँ पे नॉइज़ कम आती है। अभी शाम हो चुकी है और मैं रेडी हो रही हूँ। मेरे हस्बैंड भी निकलेंगे मेरे साथ, वो पूरे दिन घर से ही काम कर रहे थे। आई शेडो लगा रही हूँ मैं, तो मतलब ऑलमोस्ट हो चुकी है, मेरे बेस मेकअप भी कंप्लीट हो चुकी है। लास्ट में ये मैं सेटिंग स्प्रे लगाऊंगी, फिर मस्कारा, और उसके बाद मैं चाय पीऊंगी, लास्ट में लिपस्टिक लगाऊंगी। अभी जब ये सब हो जाती है तो सारे सामान जो है वो समेट के जाती हूँ मैं, क्योंकि आज रात को वापस आके मुझे कुछ भी करने का मन नहीं करेगा। लिटरली कल भी मैं ऐसे बीच रात को वापस आई थी और आज भी मैं वापस आऊँगी सुबह साढ़े तीन चार बजे तक। तो चलो ये सब तो हो गई हैं, अब फिर चाय पी लेते हैं। अभी ना फुर्सत से पीना चाहती हूँ मैं चाय, इसीलिए मैं ना ऐसे करती हूँ कि थोड़ी देर बाद पीऊँगी, थोड़ी देर बाद पीऊँगी जब सब कुछ हो जाएगा। पर जब तक मैं फ्री होती हूँ चाय पीने के लिए, मैं सोचती हूँ पाँच मिनट बैठूँ, उतने में कैब भी आ जाते हैं पता है। और मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि कितना भी मैं बफर टाइम लेके करूँ, क्योंकि अभी दो काम करती हूँ ना, टाइम मैनेज होता ही नहीं है। मतलब ऐसा होता है कभी कभी मेरे लिए टाइम नहीं बचता। पर फिर मैं ये सोचती हूँ कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस प्लेटफॉर्म को पाने के लिए इतना कोशिश कर रहे हैं और वो मेरे पास हैं, तो थोड़ा और मेहनत कर लो, कोई बात नहीं, मैनेज हो जाएगा। अभी मैं पहुँच रही हूँ एयरपोर्ट। एयरपोर्ट के एकदम बाजू में आ चुकी हूँ, पर कभी कभी ऐसा होता है कि यहाँ तक पहुँचने के लिए मुझे जितनी टाइम लगती है ना, यहाँ से एयरपोर्ट जो दिख रहे हैं आपको ऑलरेडी, वहाँ तक पहुँचने के लिए मुझे उससे ज़्यादा टाइम लग जाती है, क्योंकि यहाँ पे ट्रैफिक होती है कभी कभार, बहुत ज़्यादा लाइन लगे होते हैं। आज भी वैसा ही था। फाइनली मैं पहुँच गई। अभी जा रही हूँ हमारी ऑफिस, और ऑफिस जाने के बाद कुछ दस पंद्रह मिनट के काम रहते हैं और फिर जाके हम फ्लाइट पर चले जाते हैं। लिटरली आफ्टर दैट मुझे टाइम नहीं मिली थी। अभी बैंगलोर आई और बैंगलोर आने के बाद हम आज भी फ्लाइट चेंज कर रहे हैं, पर आज डिले नहीं होगी। क्यों? क्योंकि आज हम लोग यहाँ से फिर जाएंगे Kolkata, तो आज कोई ट्रांजिट गेस्ट नहीं है। हम Kolkata से डायरेक्ट आए थे बैंगलोर और बैंगलोर से डायरेक्ट जा रहे हैं Kolkata.
एंड फाइनली Kolkata लैंड हो गए हैं हम। मैं आपको थोड़ी सी दिखा रही हूँ बाहर। यहाँ पे मोस्टली सारे एयरक्राफ्ट पार्क किया हुआ है। जो एयरक्राफ्ट डिपार्ट होती है रात को भी, वो एयरक्राफ्ट दूसरे साइड में रख रखे हैं। और चलो अभी मैं पहुँच गई। पहुँचने के बाद मेरे लिए एक सरप्राइज़ वेट कर रही थी। मुझे पता नहीं था कि लिफ्ट काम नहीं कर रहा है। एंड लिटरली फोर्थ फ्लोर तक ये दस किलो से भी ज़्यादा वेट के बैग लेके ऊपर आना बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। एंड ऐसा लगता है कि मतलब पूरे लंबे दिन के बाद this should not happen to anyone, but it keeps on happening to me. ऐसा होता रहता है मेरे साथ। हमारे बिल्डिंग के लिफ्ट थोड़े पुराने हैं तो बीच बीच में ख़राब होता रहता है। अभी आके मैं मेकअप रिमूव कर ली हूँ एंड स्किन केयर भी कर ली हूँ। मैं लिटरली मतलब जो मेरे स्टेप्स है स्किन केयर में सारे ही कंप्लीट करती हूँ। कभी कभार मैं खुद भी सोचती हूँ कि कर कैसे लेती हूँ, पर हाँ कर लेती हूँ मैं समहाउ। लास्ट जो मॉइस्चराइज़र है वो लगा लिया और आज मुझे स्क्वालिन लगाने का मन नहीं कर रहा था, नहीं तो उसके बाद भी मैं स्क्वालिन लगाती हूँ। आज बस ये लिप बाम लगाऊंगी और फिर सो जाऊंगी। ये कंटेनर जो है इसको खोलना इतना ज़्यादा मुश्किल है लिटरली एंड स्पेशली क्योंकि एक बार जो आप सारे मॉइस्चराइज़र वगैरह लगाते हो ना तो आपके हाथ भी थोड़े ऐसे स्लिपरी जैसा हो जाता है और फिर इसको खोलना और ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। तो चलो गाइस, आज के लिए इतना ही। आज के vlog को समाप्त करने की टाइम आ गई है। मैं आपके साथ जल्दी मिलूँगी। होपफुली मेरे पास टाइम हो और मैं वीडियो एडिट करूँ। मेरे पास बहुत सारे क्लिप्स जमे हैं जो मुझे एडिट करके क्लियर करना है और आपको भी दिखाना है। तो हाँ चलो मैं मिलती हूँ आपके साथ जल्दी। आप अपना ध्यान रखिएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना मत भूलिएगा। और अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और कुछ दिनों से मुझे देख रहे हैं तो मेरे तरफ से आपके लिए एक छोटा सा अनुरोध है कि आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Good night guys, I will see you again very soon. आप अपना ध्यान रखना और बहुत खुश रहना। Bye bye guys, take care.